Nilanjan News में आपका स्वागत है। हम रखते हैं हर खबर पर नजर और देते हैं आपको पूर्ण, नवीनतम और विश्वसनीय खबर। GST काउंसिल की बैठक में रविवार को चटनी, अचार, मुरब्बा, insulin, school bag, colouring books, notebooks, cutlery, tractor के टायर, अगरबत्ती और सौ रुपए मूल्य तक के सिनेमा समेत छियासठ सामानों पर GST की दरें घटा दी गई हैं। ऐसा इंडस्ट्री से पिछली मीटिंग में तय किए गए रेट्स को रिवाइज करने की सिफारिश के बाद किया गया है। GST यानी पूरे देश को एक बाजार बनाने वाली व्यवस्था वस्तु व सेवा कर पहली जुलाई से लागू होगी। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में हुई इस बैठक में परिषद ने छोटे उत्पादकों, व्यापारियों और रेस्टोरेंट परिचालकों को राहत देते हुए 75 लाख रुपए सालाना तक कारोबार करने वाले कारोबारियों को कंपोजिशन योजना यानी एक मुश्त कर की सुविधा प्रदान की है। गौरतलब है कि GST परिषद ने अभी 3 जून को ही अपनी बैठक में करीब 1200 तरह की वस्तुओं को GST की विभिन्न दरों के दायरे में समायोजित किया था और इसे लेकर कुछ उद्योगों ने संशोधन की मांग भी उठाई थी। GST में चार स्तर की 5, 12, 18 और 28 प्रतिशत की दरें निर्धारित की गई हैं। GST परिषद की आज हुई सोलहवीं बैठक में 133 प्रकार की वस्तुओं पर कर की दर में संशोधन की मांग पर विचार किया गया। परिषद ने अगरबत्ती, कंप्यूटर प्रिंटर, काजू, बच्चों की चित्रलेखन पुस्तिका और स्कूल बस्ता समेत कुल छियासठ प्रकार की मदों पर कर की दर में संशोधन किया। छोटे कारोबारियों की आसानी के लिए परिषद ने ये भी निर्णय किया कि 75 लाख रुपए तक के कारोबार वाले व्यापारी, विनिर्माता और रेस्टोरेंट मालिक एक कंपोजिशन योजना का विकल्प चुन सकते हैं और क्रमशः एक प्रतिशत, दो प्रतिशत तथा पाँच प्रतिशत की दर से कर का भुगतान कर सकते हैं। बैठक में तय हुआ कि सौ रुपए से ज्यादा कीमत वाले सिनेमा की टिकट पर GST की दर 28 फीसदी पर बरकरार रहेगी, लेकिन सौ रुपए से कम की टिकट पर यह दर 18 फीसदी होगी। पहले सभी के लिए 28 फीसदी की दर रखी गई थी, जिस पर सिनेमा उद्योग ने ज्ञापन दिया। सिनेमा उद्योग का कहना था कि इस तरह की कर व्यवस्था से क्षेत्रीय सिनेमा को नुकसान होगा। अभी अलग-अलग राज्य अपने यहाँ की भाषीय सिनेमा को रियायतें देते हैं, लेकिन GST लागू होने पर यह खत्म हो जाएगा। हालाँकि राज्य सरकार चाहे तो वो सब्सिडी दे सकती है, लेकिन ये बहुत फायदेमंद नहीं रहेगा। इसी के मद्देनजर बकौल जेटली सिनेमा टिकट के लिए दो दरें रखी गई हैं। बैठक के बाद संवाददाताओं से बातचीत में वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कहा, हमने दरों को जहाँ तक संभव है राजस्व निरपेक्ष बनाए रखने की कोशिश की है। नए फैसले से राजस्व की कुछ हानि हो सकती है, लेकिन इससे छोटी और मझोली इकाइयों, छोटे व्यापारियों, रेस्टोरेंट परिचालकों का बोझ हल्का होगा। उन्होंने कहा कि ये तीनों कारोबार सबसे ज्यादा रोजगार देने वाले व्यवसाय हैं।
आचार, mustard sauce, topping spread, instant food mixer, चटनी और मुरब्बा जैसे खाद्य वस्तुओं पर 12 प्रतिशत GST लगेगा, जबकि पहले इस पर 18 प्रतिशत कर लगाने का प्रस्ताव था। साथ ही काजू पर GST को 12 प्रतिशत से कम कर 5 प्रतिशत कर दिया गया है। परिषद ने बच्चों की चित्र लेखन पुस्तिका पर शून्य GST लगाने का प्रस्ताव किया, जबकि पूर्व में इस पर 12 प्रतिशत की दर से शुल्क लगाने की बात कही गई थी। कंप्यूटर प्रिंटर पर 28 प्रतिशत के बजाय 18 प्रतिशत GST लगाने का प्रस्ताव किया गया। इंसुलिन और अगरबत्ती पर GST कम कर 5 प्रतिशत कर दिया गया है, जबकि स्कूल बैग पर 18 प्रतिशत शुल्क लगेगा। कागज पर 28 प्रतिशत के बजाय 18 प्रतिशत कर लगाने का प्रस्ताव किया गया है। इसके अलावा कटलरी पर यह दर 18 से घटाकर 12 प्रतिशत की गई है। ट्रैक्टरों के कलपुर्जे, प्लास्टिक के मोतियों और प्लास्टिक तिरपाल को 28 की जगह 18 प्रतिशत कर दायरे में लाया गया है। इसके अलावा कपड़ा, हीरा प्रसंस्करण, चमड़ा, आभूषण और छपाई उद्योग में जॉब वर्क करने वाले पर 5 प्रतिशत GST का प्रावधान किया गया है, जबकि पहले इनकी सेवाओं को 18 प्रतिशत दर के दायरे में रखा गया था। वित्त मंत्री जेटली ने कहा, कई मामलों में GST फिटमेंट समिति की सिफारिशें समतुल्यता के सिद्धांत से भी आगे बढ़कर रहीं, क्योंकि पहले इन मदों पर ऊंची दर से कर लगता रहा था, लेकिन बदली आर्थिक अवधारणाओं में उन पर बोझ कम करने की जरूरत महसूस की गई। इसलिए इन सिफारिशों को स्वीकार कर GST परिषद ने 133 में से छियासठ मदों पर कर की दरें कम की हैं।